दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है Daily Health Tips पे। अगर आप हमारा वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकॉन को प्रेस कर दें ताकि आपको हमारी सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन तुरंत मिल सके। दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगी देर तक होठों पर लिपस्टिक टिकाने के तरीके। जी हाँ दोस्तों, makeup में सबसे ध्यान आकर्षित करने वाली होती हैं लिपस्टिक, इसीलिए ज़्यादातर महिलाओं की ये बहुत ही पसंदीदा होती हैं। ये वास्तव में सबसे ज़रूरी फैशन एक्सेसरीज़ में से एक है जिसके बिना ज़्यादातर महिलाओं का श्रृंगार अधूरा है। पर समस्या ये आती है कि लिपस्टिक होठों पर ज़्यादा देर तक टिकी नहीं रहती हैं। इसीलिए आज मैं आपको इसे सही तरीके से लगाने का तरीका बताऊंगी जिससे कि आपकी लिपस्टिक फैलेगी नहीं और टिकी भी रहेगी। फ्रेंड्स, लिपस्टिक का शेड स्किन टोन से बिल्कुल मैच करते हुए होना चाहिए, तभी वह आपके होठों पर अच्छी लगेगी। यदि आपको होठों पर लिपस्टिक ज़्यादा समय के लिए टिका कर रखना है तो उसे होठों पर लगाने से पहले पेट्रोलियम जेली लगा लीजिए। इस तरह से वो ज़्यादा देर तक होठों पर टिकी रहेगी। इसके अलावा हमारे पास और भी कुछ टिप्स हैं जिससे कि आपके होठों पर लिपस्टिक ज़्यादा समय तक टिकी रहेगी। आइए देखते हैं क्या है वो टिप्स। ज़्यादा देर तक लिपस्टिक होठों पर टिकाने के लिए जो मैं आपको अभी टिप्स बताने जा रही हूँ उसी तरीके से आप अपनी लिपस्टिक लगाइए, इससे आपकी लिपस्टिक देर तक टिकी रहेगी। सबसे पहला स्टेप है, अगर आप चाहते हैं कि आपकी लिपस्टिक आपके होठों पर देर तक टिकी रहे तो सबसे पहले लिप्स को अच्छी तरह से स्क्रब कर लें ताकि लिप्स की डेड स्किन हट जाए। सेकेंड स्टेप है, अपनी लिपस्टिक के शेड से मैचिंग करता हुआ एक कंसीलर लीजिए और अपने लिप्स पे लगाएं। सही तरह का बेस लगाने के लिए आपको होठों पर हल्का सा पाउडर लगाना चाहिए। ऐसा करने के बाद यदि आप एक कप कॉफ़ी भी पीती हैं तो भी आपकी लिपस्टिक नहीं छूटेगी। होठों पर उंगलियों की सहायता से ट्रांसपेरेंट पाउडर लगाएं। दोस्तों, होठों पर उंगलियों की सहायता से ट्रांसल्यूसेंट पाउडर लगाएं। ये होठों पर रंग को सेट कर देगा। इससे आपकी लिपस्टिक ना तो हल्की पड़ेगी और ना ही वह फैलेगी।
फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो आप लाइक कीजिए और साथ ही इस वीडियो को अपने फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर भी कीजिए।
तीसरा स्टेप है लिप पेंसिल का प्रयोग करना। दोस्तों, लिपस्टिक लगाने से पहले होंठों पर लिप पेंसिल यानी कि लिप लाइनर लगाएं। आप इसके लिए न्यूड लिप कलर का प्रयोग कर सकती हैं। ये सभी प्रकार की लिपस्टिक शेड के लिए काम करेगा। अब इस लिप पेंसिल को होठों के बीच में नीचे की ओर लगाकर इसे पूरे होठों पर मिक्स करें। इस तरह पूरे लिप्स पर लिप लाइनर लगाने से आपकी लिपस्टिक ज़्यादा देर तक होठों पे टिकी रहती हैं। दोस्तों, अभी मैंने जो तीन स्टेप्स बताए हैं आपको, इसके बाद आप अच्छी तरह से इवनली लिपस्टिक लगाएं। लिपस्टिक लगाने के लिए आप ब्रश का इस्तेमाल कर सकती हैं जिससे कि आपकी लिपस्टिक लिप्स के बाहर नहीं लगेगी।
फ्रेंड्स, ब्लॉटिंग है ज़रूरी। जब आप अपना पहला कोट लगा लें तब अपने होठों को टिश्यू पेपर के बीच में दबाकर अत्यधिक लिपस्टिक निकाल दें। पहले कोट को अगर आप ब्लॉटिंग पेपर पर पोंछ लेंगे तो समझ लीजिए कि आपकी लिपस्टिक ज़्यादा ना तो फैलेगी और ना ही मिटेगी। दोस्तों, लास्ट में आप चाहे तो लिप ग्लॉस का इस्तेमाल कर सकती हैं। इससे आपकी लिपस्टिक पे शाइनिंग इफेक्ट मिलेगा और आपके लिप्स अच्छे दिखेंगे। याद रखिए, लिप ग्लॉस का एक ही कोट लगाएं, वो भी हल्का सा, क्योंकि इससे लिपस्टिक फैलने का डर होता है। दोस्तों, लिप ग्लॉस लगाना ऑप्शनल है, आप चाहे तो इसे लगा भी सकती हैं और नहीं भी। लिपस्टिक को फ्रिज में रखिए। यदि आप चाहती हैं कि आपकी लिपस्टिक ज़्यादा देर के लिए टिकी रहे तो लगाने के एक रात पहले उसे फ्रिज में रख दें। ऐसा करने से लिपस्टिक लंबे समय तक होठों पर टिकी रहती हैं। एक और बात दोस्तों, सावधानी से करें लिपस्टिक का चुनाव। मोटे होठों पर डार्क कलर की लिपस्टिक बहुत अच्छी दिखती हैं और इससे होंठ ज़्यादा सुंदर और गुलाबी दिखाई देते हैं। अगर आपको अपने होठों पर उभार दिखाना है तो उसके किनारे पतली लिप लाइनर लगाकर उसे होठों पर लिपस्टिक के साथ भर लें। अगर आपके होंठ पतले हैं तो आप ज़्यादा डार्क लिपस्टिक ना लगाएं, क्योंकि डार्क लिपस्टिक से आपके होंठ और ज़्यादा छोटे और पतले नज़र आएंगे। इसीलिए आप लाइट कलर्स को ही चुनें। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में बताए गए टिप्स को फॉलो करके आप अपने होठों पर ज़्यादा देर तक लिपस्टिक टिका सकते हैं।
आपको और भी हेल्थ रिलेटेड और हेल्दी रिलेशनशिप टिप्स चाहिए तो आप हमारे website my daily health tips dot in पर विजिट करिए। वेबसाइट की लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी जा रही है।
Thanks for watching this video. Please like, share and subscribe our channel. Thank you. Bye.